हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं कमल कुमार आपका आपके चैनल Comet Classes में स्वागत करता हूं। 6th class के हम chapter number 1 Who Did Patrick's Homework के बारे में बात कर रहे हैं। और इससे पहले मैंने आप लोगों को ऑलरेडी जो है वो 4 वीडियोस इस चैप्टर से रिलेटेड प्रोवाइड कर दी हैं, जिसमें मैंने सबसे पहले वीडियो के अंदर समझाया था कि किस तरीके से स्टोरी में चेंजेस आए थे, किस तरीके से पैट्रिक का होमवर्क जो है पैट्रिक खुद करने लग जाता है, लेकिन उसको लगता है कि एल्फ उसकी मदद कर रहा है। उसके बाद हमने वो डिटेल स्टोरी पढ़ने के बाद नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस किया था एक शॉर्ट समरी को, जिसमें मैंने आपको बताया था समराइज्ड फॉर्म में कि स्टोरी में आखिर हुआ क्या। उसके बाद थर्ड वीडियो में मैंने आप लोगों से शेयर की थी Question number 1, और उस Question number 1 के 6 के 6 क्वेश्चंस को मैंने कवरेज दी थी और मैंने समझाया था कि किस तरीके से उन 6 क्वेश्चन के आंसर्स को आप याद कर सकते हो, समझ सकते हो और लिख सकते हो। उसके बाद हमने उससे नेक्स्ट वीडियो में डील किया था बाकी के क्वेश्चंस को जो इस चैप्टर के क्वेश्चंस हमें प्रोवाइड किए गए थे, जैसे स्पीकिंग स्किल, राइटिंग स्किल, ये सब हमने डिस्कस किया। आज हम इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ extra short answer type questions की बात करेंगे जो अक्सर एग्जाम में देखने के लिए मिलते हैं हमें, लेकिन वो हमारे एक्सरसाइज के क्वेश्चंस नहीं हैं। यानी कि हम तो सिर्फ अपनी एक्सरसाइज की प्रिपरेशन करके जाते हैं, पर कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आ जाते हैं और फिर हम रह जाते हैं हक्के बक्के। अगर आप लोगों को चैप्टर पूरा अच्छी तरीके से आता है और अपने आंसर को अपनी लैंग्वेज में लिखना आता है, फिर तो कोई इशू नहीं है। फिर तो चाहे हमसे 1000 क्वेश्चन पूछ ले कोई, हम दे सकते हैं चैप्टर से रिलेटेड। उसका नाम क्या था, क्या वर्ड्स थे, क्या वर्ड मीनिंग थे, वो सब हम दे सकते हैं। पर एक ही कंडीशन में, अगर आपको वो चैप्टर अच्छी तरीके से समझ में आया, सारे वोकैब्स आपको याद है और आपको राइटिंग स्किल पर आपकी कमांड है, यानी कि आपको राइटिंग स्किल करना काफ़ी अच्छा आता है, आपको लिखना काफ़ी अच्छा आता है। लेकिन what if अगर इनमें से कोई भी चीज़ हमारी कंप्लीट नहीं है, तो फिर एक ही ऑप्शन बच जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को परफॉर्म करें, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आंसर्स को याद करें और उसको लिखने की कोशिश करें। तो चलिए जानते हैं कि एक्स्ट्रा क्वेश्चन में हमारे पास पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है यहाँ पर। The first question is what, what was Patrick's chief interest, यानी पैट्रिक का सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट किस चीज़ में आता था, यानी उसको सबसे ज़्यादा मज़ा किस चीज़ में आता था, पैट्रिक का सबसे अच्छा इंटरेस्ट किस में था। तो वो था उसका वीडियो गेम खेलने में, है ना, और फुटबॉल खेलने में, हॉकी खेलने में, है ना। तो इस तरह के गेम खेलने में उसको अच्छा लगता था, तो गेम्स में इंटरेस्ट था। तो Patrick chief interest was to play hockey, football, video games etcetera. Now next one, question number 2, what warning did the teacher give to Patrick, यानी पैट्रिक को टीचर ने क्या वार्निंग दी थी। यही तो कहा था कि अगर तुम इस तरीके से करते रहे, तुमने अगर पढ़ना शुरू नहीं किया तो तुम्हें कुछ भी समझ में नहीं आएगा और तुम अच्छे नंबर नहीं ले पाओगे। यही था। तो teacher notice that Patrick never did his homework, यानी टीचर ने नोटिस किया कि पैट्रिक कभी अपना होमवर्क करता ही नहीं है। So they warned him that he would remain a fool an illiterate person. यानी उन्होंने वार्न किया कि अगर इस तरीके से वो पढ़ाई नहीं करेगा तो हमेशा मूर्ख बना रहेगा और हमेशा वो इलिटरेट रहेगा, अशिक्षित रहेगा। Next, how did Patrick get his wish granted by the elf? यानी कि पैट्रिक का जो विश था कि कोई उसकी होम उसके होमवर्क को परफॉर्म कर दे, कोई उसका जो है वो होमवर्क करने के बाद उसको ग्रेड ए दिला दे, वो कैसे पूरा हुआ? Patrick save the life of the elf from a cat. यानी पैट्रिक ने कैट से एल्फ की लाइफ बचाई थी। आपने नोटिस किया था ना कि कैट के हाथ में था वो एल्फ, छोटा सा फेरी और कह सकते हो बोना सा एक छोटा डॉल साइज का वो आदमी था। So the elf promise to fulfil one wish of his saviour. यानी कि पैट्रिक को उस एल्फ ने कहा कि अगर तू मुझे बचा लेता है तो मैं तेरी एक विश पूरी कर दूंगा जो भी तू चाहेगा। उसके बाद है नेक्स्ट बेटा, what made Patrick believe that he was lucky? आखिर पैट्रिक को कैसे लगा कि वो लकी है? बताइए, वो लकी था, वो कैसे लगा? Patrick hated homework and loved sports. यानी पैट्रिक को होमवर्क करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, उसे घृणा आती थी, बट उसको स्पोर्ट्स पसंद था। He called himself lucky when the tiny man agreed to do all his homework. यानी पैट्रिक को तब अच्छा फील हुआ, लकी फील हुआ कि कोई छोटा सा आदमी, बोना आदमी उसके सारे काम करने को तैयार हो गया था, जिसमें उसने एग्रीमेंट लिया था ना कि 35 डेज वो लगातार काम करेगा और इस सेमेस्टर में उसे ग्रेड ए दिलाएगा, यानी अच्छे मार्क्स दिलाएगा। तो इसीलिए पैट्रिक को लगा कि भैया वो तो बहुत ही ज़्यादा लकी बच्चा है। उसके बाद नेक्स्ट है, Why did little man's face wrinkle and frown? यानी कि जो वो छोटा बोना आदमी था उसका चेहरा एकदम रिंकल्ड भरा, एकदम गुस्सैला क्यों लग रहा था? The little man was an elf. Little man जो था वो एक फेरी बोना बंदा था। He had not studied math और इंग्लिश और हिस्ट्री। उसने कभी भी मैथ, इंग्लिश और हिस्ट्री तो पढ़ी ही नहीं थी। So he was angry when called upon to do Patrick's homework. बस इसीलिए क्योंकि उसको गुस्सा आ रहा था, इसलिए गुस्सा आ रहा था क्योंकि पैट्रिक ने बोला कि वो होमवर्क करेगा। अब उसको ना तो मैथ आती थी, ना इंग्लिश आती थी और ना आती थी हिस्ट्री। अब अगर आपको ना कुछ आए और आपसे कोई कुछ पूछ ले तो प्रॉब्लम तो हो ही जाती है। इसीलिए इस तरह की प्रॉब्लम की वजह से उसका चेहरा थोड़ा उतरा हुआ था। Now the little man kept his word.
यानी कि लिटिल मैन ने अपनी बातों की वैल्यू रखी और उसकी बातों को जो है ध्यान में रखा और उसने कहा कि मैं जो है वो तुम्हारा हर काम कर दूंगा। But there was an glitch, यानी उसमें एक गड़बड़ी थी। What was it? उसमें गड़बड़ी क्या थी? यही गड़बड़ी थी कि बौने आदमी ने कह तो दिया कि मैं तुम्हारा होमवर्क कर दूंगा, पर उस बौने आदमी को ना तो आती थी इंग्लिश, ना आती थी मैथ्स, ना ह्यूमन हिस्ट्री के बारे में कोई नॉलेज थी। तो वही यहाँ पर कह रहा है the man, the little man did not go back on his promise, यानी जो लिटिल आदमी था, छोटा आदमी, वो पूरे अपने प्रॉमिस पर नहीं जा पा रहा था, खड़ा नहीं उतर पा रहा था, क्योंकि उसने प्रॉमिस तो कर दिया कि मैं होमवर्क कर दूंगा, बट प्रॉमिस वो फुलफिल नहीं कर पा रहा था, क्योंकि उसे ऐसा लगता था कि उसे मैथ्स नहीं आती, उसे इंग्लिश नहीं आती, उसे हिंदी, हिंदी की तो बात ही नहीं थी, ह्यूमन हिस्ट्री नहीं आती, इसीलिए। But this problem was that he did not know maths, English, human history. और मेन प्रॉब्लम, मेन ग्लिच ये था कि उसको ये सब चीज़ें नहीं आती थी। Now question number 7, the little elf was nag, यानी लिटिल एल्फ जो था ना वो थोड़ा सरदर्द बन गया था पैट्रिक के लिए। अब आपको पता ही है पैट्रिक वैसे तो कोई काम करना चाहता नहीं था, उसको खेलना कूदना बहुत पसंद था, ना वो घर के काम करता था, ना साफ सफाई करता था, ना पढ़ाई करता था। तो वो जो छोटा सा बोना सा आदमी था ना, वो पैट्रिक के लिए सिर दर्द बन गया था। क्यों सिर दर्द बन गया था? क्योंकि जब पैट्रिक ने उसको बोला कि भैया तुम काम करो मेरा, तो पैट्रिक को वो बोलता है कि तुम मेरे साथ बैठ, नहीं तो मैं काम नहीं कर दूंगा, क्योंकि मेरे को ये सब चीज़ें समझ नहीं आ रही, ना मुझे इंग्लिश आ रही, ना ना मुझे ह्यूमन जो हिस्ट्री है वो आ रही है, और ना ही मुझे मैथ्स आ रही है, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड तो मुझे आता ही नहीं है। चलो मुझे ढेर सारी किताबें ला कर दो और उसको पढ़ पढ़ के समझाओ, मैं तुम्हारा होमवर्क कर दूंगा। अब इसीलिए वो थोड़ा सा सिरदर्द बन गया था। तो वही यहाँ पर कह रहा है the little elf agree to do Patrick's homework. Little elf जो था वो थोड़ा सा जो छोटा सा बौना सा फेरी आदमी था, वो काम करने के लिए तो तैयार हो गया था, बोला तो था कि मैं कर दूंगा, but he had an a problem और से glitch, was always seeking Patrick's help. और मेन प्रॉब्लम क्या थी कि उसको हमेशा पैट्रिक की ना मदद की ज़रूरत होती थी। अब मदद की ज़रूरत क्यों होती थी? क्योंकि उसे ये चीज़ें नहीं आती थी। क्या चीज़ें नहीं आती थी? जो सब्जेक्ट्स थे उनकी नॉलेज नहीं थी। ओवरवर्क टायर्ड हिम, और जिसकी वजह से जो पैट्रिक था वो ओवरवर्क करता था, एक्स्ट्रा वर्क करता था, और जिसकी वजह से वो आ, कह सकते हो कि वियरी हो चुका था, टायर्ड हो चुका था। And that causes the swelling in his eyes and blurry vision, यानी उसकी आंखें जो है वो सूज गई थी और आंखों के अंदर ब्लरीनेस आ गया था, यानी कि वो ढंग से सो नहीं पाता था, तो उसे चीज़ें साफ़ सुथरी नहीं दिखाई देती थी, थोड़ा टायर्ड सा रहता था।
क्लियर हो गया? Now we have last question, what changes come in Patrick's behaviour in the end. यानी पूरी स्टोरी हो गई खत्म। अब सवाल ये पूछ रहा है कि अच्छा ये बताओ कि पैट्रिक के बिहेवियर में क्या बदलाव आए। भैया पैट्रिक एक बहुत अच्छा बच्चा बन चुका था, उसके सारे के सारे क्वेश्चंस वो कर लेता था और 35 डेज का जो उसने टारगेट दिया था वो टारगेट पूरा करके वो अपना होमवर्क कर लेता था। साथ ही धीरे धीरे जो है उसके बिहेवियर में चेंज क्या आया, वो एक रोल मॉडल बन चुका था, रोल मॉडल बॉय बन चुका था, हर कोई उसके जैसा बनना चाहता था, हर पेरेंट्स उसकी मिसाल दिया करते थे। वो अपने रूम को साफ सुथरा रखता था, वो डेली के काम करता था, वो बहुत ही ज़्यादा चीयरफुल था, खुश रहता था और साथ ही पोलाइट था और उसने ग्रेड ए भी तो ली थी। तो इस तरह के चेंजेस जो थे वो उसमें देखने के लिए हमें मिले थे। तो इस तरीके से बेटा ये हमारे पास जो टोटल एट क्वेश्चंस थे जो हमने डिस्कस किए बेटा। अब इसके बाद नेक्स्ट जो वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा वो लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स रहने वाले हैं, वो दो तीन ही होंगे लेकिन उनको भी हम कर लेंगे सो that exam में कोई भी ऐसा क्वेश्चन ना हो जो आपको नहीं आता हो। तो मैं चाहता हूं कि आपको सारे क्वेश्चंस आए, आप पैट्रिक की तरह अच्छे मेहनत करने वाले बन जाएं। और पैट्रिक का होमवर्क किसने किया वो आपको पता है, पैट्रिक ने खुद किया था। बेशक टीचर आपको बेटा गाइड कर दें, मैं आपके साथ खड़ा हूं, मैं आपको बोल दूं, लेकिन काम आपने ही करना पड़ेगा, पेपर में आपने ही बैठना है, लिखना आपको ही सीखना पड़ेगा, याद आपने ही रखना पड़ेगा, क्योंकि रिजल्ट आपका आने वाला है, पेपर आपके होने वाले हैं। तो इसीलिए अपने माइंड में ये सेट कर लो बेटा कि टीचर आपको जो कुछ पढ़ाएगा वो आपको रिवाइज करना है, साथ के साथ लर्न कर लेना है, सो that आने वाले डेज में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। हाँ, और हाँ, चैनल पर पहली बार आए हैं बेटा तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, अदरवाइज मेरी वीडियोस आप तक कैसे पहुंचेगी, फिर आप कैसे सीखेंगे, है ना। तो अगर आप चाहते हैं कि इस तरह की वीडियोस आप तक पहुंचे, आप सीखें कुछ ना कुछ, तो बस जो बोला है वो कर लीजिए। Stay tune, take care, bye bye.